जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channel all QP study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में आप लोगों के लिए न्यू रिक्रूटमेंट आ चुकी है, जिनमें आप लोगों को जो है ऑफिसर्स अटेंडेंट के जो है 841 पदों पर न्यू रिक्रूटमेंट देखने को मिल जाएगी। जिसके लिए योग्यता अगर मैं बात करूँ तो योग्यता यहाँ पर मात्र आप लोगों से दसवीं पास मांगा जा रहा है, यानी कि आप लोग कक्षा दसवीं पास हैं तो इस वैकेंसी के लिए बिल्कुल भी एलिजिबल हैं, आप लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर मैं आप लोगों को इसकी उम्र सीमा की अगर बात करूँ तो उम्र सीमा भी जो है 18 से लेकर 25 वर्ष तक रखा गया है, जिनमें एस टी एस सी वालों को जो है 5 वर्ष का छूट दिया जाएगा, साथ साथ ओबीसी वालों का जो है 3 वर्ष का छूट दिया जाएगा। तो क्या कुछ जानकारी इसके बारे में आएगी वीडियो में आप लोगों को सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि ऑनलाइन डेट क्या है, ऑनलाइन का लास्ट डेट क्या है, क्या फीस पेमेंट लग रहा है आप लोगों को, तो सारी जानकारी आप लोगों को आगे बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक मिलती रहे। तो मैं लेकर चलता हूँ इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर और वहीं सारी जानकारी कन्फर्म करा देता हूँ। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं भारतीय रिजर्व बैंक के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ है। बात करते हैं सबसे पहले इसके इंपॉर्टेंट डेट की। तो इंपॉर्टेंट डेट में सबसे पहले यही आता है कि आप लोगों का ऑनलाइन कब से स्टार्ट हो रहा है। तो ऑनलाइन स्टार्ट होने का डेट जो रखा गया है वो आप लोगों का 24 फरवरी से आप लोगों का ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहले आप लोग इसकी भर्ती के बारे में सारी जानकारी ले लीजिए है, ठीक है। उसके बाद मैं आप लोगों को फॉर्म भरना नेक्स्ट वीडियो हमारी जो है आएगी, जो जिसमें मैं आप लोगों को फॉर्म को कैसे स्टेप बाय स्टेप भरेंगे मैं उसके बारे में भी बता दूंगा कि आप लोग कहीं पर जाने की जरूरत नहीं, घर बैठे आप लोग घर मोबाइल से ही फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जबकि इसके अप्लाई करने के लास्ट डेट की अगर मैं बात करूँ तो अप्लाई करने का लास्ट डेट जो रखा गया है वो आप लोगों को पंद्रह मार्च तक रखा गया है। साथ साथ जो है एप्लीकेशन में कोई प्रॉब्लम्स आ जाती हैं उसको जो है सुधार करने के लिए भी डेट आप लोगों को जो है पंद्रह जो है मार्च तक ही रखा जा रहा है। इसके साथ साथ आप लोगों को प्रिंट आउट करने का भी डेट जो है वही रखा गया है। ऑनलाइन फीस पेमेंट करने का डेट आप लोगों को जो रखा गया है वो चौबीस फरवरी से लेकर जो है पंद्रह मार्च तक ही इसका भी डेट रखा गया है। यानी कि आप लोगों को जो है जो भी प्रक्रियाएं करनी है सारे पंद्रह मार्च तक ही कर लेनी है, उसके बाद आप लोगों को कोई भी प्रक्रिया नहीं होगी। इस वैकेंसी में जो है आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए simply click here for the new registration पर क्लिक करके आप लोगों को यहीं से फॉर्म को फिलअप करना स्टार्ट करना होगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों को वैकेंसी के बारे में लेकर चलता हूँ इसके पीडीएफ पर, वैकेंसी के बारे में वहीं से सारी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं ऑफिशियल पीडीएफ पर आ चुका हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं recruitment for the post of office attendant 2020 यहाँ पर लिखा हुआ है। टोटल 841 पोस्ट और वैकेंसी निकाली गई है, जो कि ऑफिस अटेंडेंट की वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करके इसके डेट के बारे में बता देते हैं। यहाँ पर आप लोगों को जो डेट दिया गया है वो आप लोगों का जो है 24 फरवरी से ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। जबकि इसके लास्ट डेट की अगर मैं बात करूँ तो लास्ट डेट आप लोगों का जो है 15 मार्च तक रखा गया है।
इसमें फीस पेमेंट का डेट भी सेम रखा गया है, 24 फरवरी से लेकर आप लोग 15 मार्च तक आप लोगों को फॉर्म को अप्लाई करना है और इसके साथ साथ आप लोगों को इसी डेट में फीस भी जमा करना है, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले ही बताया हुआ है। और यहाँ पर इसके एग्जाम डेट की अगर मैं बात करूँ तो एग्जाम डेट जो रखा हुआ है वो आप लोगों का जो है अप्रैल 9 से 10 अप्रैल के बीच में होने वाला है। अब यहाँ पर यह जो डेट रखा गया है अनुमानित डेट रखा गया है, यह डेट फिक्स नहीं है, आप लोगों का ऑनलाइन जो है एग्जाम देना पड़ेगा, तो जिसका डेट यहाँ पर मेंशन इन्होंने किया हुआ है, ठीक है। आप लोगों को फॉर्म को ऑनलाइन करने के लिए जो है इनका वेबसाइट लिंक यहाँ पर दिया गया है, मैं इसके बारे में आगे आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करके लेकर चलते हैं, आप लोगों को इसके संदर्भ में और भी जानकारियाँ जो है मैं आप लोगों को दे देता हूँ। यहाँ पर वैकेंसी के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दी गई है। यहाँ पर सही कैटेगरी के लिए वैकेंसी निकाली गई, जैसे S T, S C, O B C, E W S, general, तो सभी के लिए जो है वैकेंसी निकाली गई और सभी स्टेट के लिए भी वैकेंसी निकाली गई। कोई भी स्टेट ऐसा नहीं है जिसमें वैकेंसी नहीं निकाली गई हो, सभी स्टेट के लिए वैकेंसी निकाली गई। तो आप लोग किसी भी स्टेट में आप लोग अप्लाई के नहीं कर सकते हैं, अपने अपने स्टेट में अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आप लोगों के पास जो है जिस भी कैटेगरी से अप्लाई करते हैं, चाहे ओबीसी हो या फिर एस टी एस सी हो, जो भी कैटेगरी आप लोगों की है उसका सर्टिफिकेट यदि आप लोगों के पास उसका सर्टिफिकेट यदि आप लोगों के पास है, है तो आप ही आप लोग जो है उस स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि आप लोगों को उत्तर प्रदेश का जो है डोमेडिकल सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र है तो आप लोग उत्तर प्रदेश से अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप लोग किसी अदर स्टेट में जाते हैं तो आप लोग जनरल में ही काउंट किए जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि आप लोग अदर स्टेट में अप्लाई नहीं कर सकते, अदर स्टेट में अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर आप लोग जनरल से काउंट किए जाएंगे है। जबकि अपने स्टेट में करते हैं तो आप लोगों को जो है आपके जात के अकॉर्डिंग ही आप लोगों को यहाँ पर रखा जाएगा, ठीक है। तो ये थे आप लोगों को बेसिक सी इन्फॉर्मेशन थी, ये साथ आप लोगों को मालूम ही होगा। यहाँ पर टोटल देख सकते हैं आप लोगों को जो है आठ सौ इकतालीस पोस्ट और वैकेंसी निकाली गई, जो कि अलग अलग जो है डिवाइड किया गया कैटेगरी के अकॉर्डिंग, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करके लेकर चलते हैं, कुछ आप लोगों को और भी इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। फटाफट मैं नीचे स्क्रॉल करके चल देता हूँ। यहाँ पर ई एक्स सर्विस माने कुछ टर्म कंडीशन दिए गए हैं, ठीक है। और जो है यहाँ पर डिजेबल्ड एक्स एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर दिया गया है। इन्होंने बताया हुआ कि यदि आप लोग जो है पंद्रह वर्ष तक जॉब किए हुए हैं, ठीक है, तभी तक आप लोगों को जो है यहाँ पर छूट दी जाएगी, अदरवाइज आप लोगों को यहाँ पर कोई छूट नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बारे में इन्होंने काफ़ी कुछ टर्म कंडीशन दिए हैं जिसको आप लोगों को पढ़ लेना है। यहाँ पर सारी जानकारी आप लोगों को जानने को मिल जाएगी। मैं फटाफट चलता हूँ नीचे स्क्रॉल करके आप लोगों को जो इंपॉर्टेंट जानकारियाँ हैं वही मैं आप लोगों को दूंगा, बाकी आप लोगों को जो है साथ यहाँ पर बोरिंग लगे होने लगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो है एज आप लोगों को जो काउंट किया जाएगा, एज आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं जो है अठारह से लेकर पच्चीस वर्ष तक यहाँ पर रखा गया है, जो कि आप लोगों को काउंट किया जाएगा दो दो उन्नीस सौ छियानवे से लेकर जो है एक दो दो हज़ार तीन तक आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, इसी के बीच काउंट किया जाएगा। साथ साथ आप लोगों को छूट भी दी जाएंगी, जैसे कि एस टी एस सी वालों को पाँच वर्ष का, ओबीसी के लिए तीन वर्ष का छूट दिया जाएगा, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले ही बताया हुआ, ठीक है। इसके अलावा पी डब्ल्यू बी डी के लिए जो है यहाँ पर दस years general E W S के लिए, ठीक है, तेरह वर्ष ओबीसी के लिए, पंद्रह वर्ष एस सी एस टी के लिए। तो ये कुछ बेसिक से इन्फॉर्मेशन है, इसको आप लोगों को जान लेना। मुख्य इंपॉर्टेंट यही है कि ओबीसी वालों को जो है तीन वर्ष का, एस टी एस सी वालों को पाँच वर्ष का छूट दिया जाएगा। इसके अलावा ई एक्स सर्विस मैन को जो है पचास वर्ष तक यहाँ पर दिया गया डेट रखा गया है। मैक्सिमम आप पचास वर्ष के अंदर हैं तो आप लोगों को छूट दिया जाएगा, ठीक है। तो इसके साथ साथ बहुत सारी जो है छूट यहाँ पर दिए हैं। कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर बताया गया है, कास्ट सर्टिफिकेट क्या होना चाहिए, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले ही बताया हुआ है, ठीक है, कि कास्ट सर्टिफिकेट आप लोगों को जो है जिस भी स्टेट का रहता है उस स्टेट में आप लोग अप्लाई करेंगे है, अदरवाइज अदर स्टेट में जाते हैं तो आप लोगों को जो है वहाँ पर छूट नहीं दी जाएगी है, आप लोग जनरल में काउंट किए जाएंगे, ठीक है। तो इसी के बारे में यहाँ पर कुछ सारे जो है टर्म कंडीशन दिए गए हैं, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को सारी जानकारी बता दिया हुआ है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करके आते हैं, आप लोगों को और भी जानकारियाँ जो है मैं दे देता हूँ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप लोगों को जो है टेंथ स्टैंडर्ड मांगा गया है, यानी कि आप लोग कक्षा दसवीं पास हैं तो आप लोग इस वैकेंसी के लिए बिल्कुल भी एलिजिबल हैं, ठीक है। इसके साथ साथ आप लोगों को मैं आप लोगों को और भी जानकारियाँ दे दूँ हैं नीचे स्क्रॉल करके। यहाँ पर जो आप लोगों का ऑनलाइन टेस्ट लिया जाएगा या फिर कह सकते हो जो एग्जाम होने वाला वो आप लोगों का जो है चार सब्जेक्ट रहेंगे, ठीक है। रीजनिंग रहेगी, जनरल इंग्लिश रहेगी, जनरल अवेयरनेस रहेगी और न्यूमेरिकल रहेगी, ठीक है। तो ये सभी जो है क्वेश्चंस आप लोगों को तीस तीस जो है क्वेश्चन रहने वाले, यानी कि टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन रहेगा आप लोगों को जो है एक सौ बीस नंबर रहने वाले भी हैं, जिसके लिए आप लोगों को नब्बे मिनट का टाइमिंग दिया जाएगा और आप लोगों को माइनस मार्किंग भी रहने वाली। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को माइनस मार्किंग रहेंगे वन बाई फोर की, यानी कि आप लोग चार क्वेश्चन को जो है गलत करते हैं तो आप लोगों ने जो एक क्वेश्चन पिछला सही किया हुआ है उसका भी आप लोगों का जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ इससे रिलेटेड आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो चुके हैं। यदि कोई डाउट रह जाता है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, हम लोग ऐसे ही नई जानकारी के साथ नई वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।